आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ Download now Question is given that In Question Find the Find the Measurement of the Angle Which is equal to Its Complimentary Angle Complimentary Angle क्या होता है? सबसे पहले इसको समझ लेते हैं उसी के बाद तो हम बता पाएंगे कि कौन सा Angle है जो equal है its Complimentary Angle के तो अगर मैं यहाँ पर देखता हूँ तो Complimentary Angle के बारे में बात करते हैं Complimentary Angle क्या होता है? इसके बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं तो देखें यह जैसे कि आपके पास एक ट्राइंगल है यह कोई एक एंगल है आपके पास इस एंगल के बीच में से कोई एक लाइन अगर मैं ले लूँ इस एंगल के बीच में से इस बारे एंगल को अगर मैं एकस कहता हूँ और इसको मैं कहता हूँ बाई तो जो Complimentary Angle होता है आपका जो Complimentary Angle होता है वो क्या होता है उस शीच को समझ लेते हैं जो Complimentary Angle होता है हमारा Complimentary Angle Complimentary Angle होता है इसका मतलब होता है Sum of 2 Angle is equal to 90 degree तो यहाँ पर sum of two angle की बात हो जाएगी यानि कि complementary angle हमारा किसके बराबर होता है sum of two angle is 90 degree जो भी हमारे दो angle होते हैं किसी भी angle के बीच में उनका sum हमारा कितना होना चाहिए 90 degree होना चाहिए तो यहाँ पर angle x और angle y जो दिया गया है इसका sum किसके equal होना चाहिए 90 के equal होना चाहिए इसे ही हम क्या बोलते हैं complementary angle का sum बोलते हैं आप यहाँ से बड़े दिहान से सुनिएगा कि इसका मतलब यह हुआ कि अगर angle x आपका अगर angle x आपका 30 degree है तो इसका complementary angle y बनेगा और angle y हमारा कितना बनेगा 60 degree बनेगा यह इसका complementary होगा तो अब उसने यह कहाए कि हमें वो angle बताना है जिसका complementary भी उसके equal हो तो जब complementary भी equal होगा तो इसका मतलब क्या हुआ x बराबर किसके होगा बाई के होगा अगर complementary equal होगा तो इसका मतलब यह हुआ कि x बराबर होगा बाई के तो इस condition में angle x और plus angle y is equal to अगर हमारे पास 90 degree होता है तो इसका मतलब तो यह हुआ कि angle x और plus में angle y की जगे भी angle x आ जाएगा और यह बराबर 90 degree के हो जाएगा तो यहाँ से बनेगा 2 angle x is equal to 90 degree तो मुझे पता चलेगा कि angle x is equal to कितना निकल कराएगा हमारा 45 degree कितना निकल कराएगा 45 degree और उसने यह बोलाए कि बताइए वो कौन सा angle होगा जिसका complementary angle भी उसके equal होगा तो वो हमारा 45 degree angle बनेगा जिसका complementary भी उसके equal बनेगा option के बास चलते हैं पहला option 90 degree है इसका complementary तो 0 degree होगा तो यह तो होई नहीं सकता यह 45 degree है इसका complementary भी 45 degree होगा तो यही हमारा answer होगा अगर मैं 80 degree की बात करूँ तो इसका complementary तो 10 degree होगा तो यह भी हमारा answer नहीं होगा 100 degree है तो इसका तो complimentary बने गाई नी कि sum of complimentary angle ही 90 degree होता है तो ये तो हो गाई नी तो option हमारा कौन सा correct हो गया तो option B हमारा एकदम correct हो गया यहीं कि second वाला option हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा एकदम right हो जाएगा I hope this is the right answer of your question, thank you so much Classics to 12 से लेके Meet IIT जे ही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भरोसा आज ही डाउनलोड करे डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर